राजनाथ सिंग करेंगे नामांकन, नामांकन से पहले बीजेपी का शक्ति प्रदर्शन, नामांकन से पहले करेंगे रोड़ शो, सुबह तस बजे राजनाथ बीजेपी कार्याले पहुचेंगे, भारी भरकम जुलूस के साथ कलेप्टरेट जाएंगे, मेंद्रनाथ पांड और हमारे साथ इसी कबर पर जादा जानकारी के साथ फर्मान आज रोडशो है नामंकन करने वाले हैं राजनाज सिंग क्या कुछ जानकारी है कितने विज़े शुरुआत होगी इन सब कारेक्रमों की देखे तकरीबन दस बजे जो भारती जन्दा पार्टी कारेले है वहाँ पर राजनाज सिंग पहुँच जाएंगे और वहाँ पर जो कारकरता है उनको संबोदित करेंगे कारकरताओं की बड़ी संख्या वहाँ पर मौजुद रहेगी और उसके बाद उनका काफला सीधे कले के लिए रवाना होगा और कलेक्टेट में पहुँचकर वह तक्रीबन बारा बजे अपना नामनेशन दाखिल करेंगे इस बीच जब वह भारती जन्दा पार्टी कारेले से निकलेंगे उनका काफला निकलेगा तो ये रोड़ शो की शकल लेता हुआ और कलेक्टेट पहु रहेंगे और नामनेशन के वक्त भी मौजूद रहेंगे ये कहा जा सकता है कि एक राजधानी लखनो की एक बहुत प्रतिष्ठित सीट है जो लोगसवा सीट लखनो हुए है तो ऐसे में यहां पर शक्ती प्रदर्शन करके भारती जन्ता पार्टी एक संदेश देने की बात करें अभी तक कोई उमीदवार यहां से डिसाइड नहीं कर पाया है ना तो गडबंदर और ना कॉंग्रेस ये इस बात को बताने के लिए काफी है कि बारती जन्ता पार्टी इस सीट पर कितनी मजबूत है और वही मजबूती और वही ताकत दिखाने के लिए आज रो देखिए बिल्कुल जिस तरह से ही चुनाव आयोग ने सकती दिखाई है और योगी आदितनात को आज सुबह छे बज़े से बैन किया है जो उनकी समय सीमा है ऐसे में उनको ये कहा गया है कि ना तो वे मीडिया से बात करेंगे ना किसी तरह का कोई इंटर्विव देंगे ना किसी तरह कोई चुनावी जनसावा को संबोधित करेंगे तो ऐसे में बिल्कुल ये जटका जरूर कहा जा सकता है चुकि भारते जंता पार्टी के स्टार प्रचारक है योगी आदितनात जो मुक्पंतरी हो तर प्रदेश के तो ऐसे में राजनास सिंग के नॉमनेशन क के वक्त उनका उद्वोधन नहों तो ये बीजेपी के लिए एक थोड़ा सा ये कहा जा सकता है कि जटका माना जा सकता है धन्यवाद फर्मान इंतमाम जनकायों के लिए दिन बर हमारी नजर निश्रे तोर पर रहेगी क्योंकि महत्तुपूर्ण है ये जानना कि क्या कुछ होता है बहुत धन्यवाद आपका इंतमाम जनकायों के लिए और